Welcome friend our YouTube channel Technician Spot. दोस्तों Technician Spot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए जो मैंने लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा हूँ, देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आईएसपी की 41 कंट्रोल की और 41 आपकी टेक्निकल्स की वैकेंसीज आ गई हैं, तो टोटल 82 वैकेंसीज हैं यहाँ पर। और उसके साथ साथ जो आपकी वेलफेयर ऑफिसर्स की हैं या सुपरवाइज़र, इनकी पोस्टें भी आई हैं, उसमें आपकी फिटर, मशीनिस्ट, अदर पोस्ट भी आपकी आ चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको syllabus से लेके आपकी एग्ज़ाम डेट कब आ जाएगी, उसके साथ साथ आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है वो आज से पंद्रह से स्टार्ट हो रहा है, उससे रिलेटेड सारी जानकारी लाया हूँ। प्लस किसी को एग्ज़ाम पैटर्न भी समझना है तो इस वीडियो में पूरा देखिए, उसको एग्ज़ाम पैटर्न समझ में आ जाएगा कि एग्ज़ाम पैटर्न कैसा रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो अपन स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये आईएसपी की जो आपकी रिक्वायरमेंट्स है वो आ चुकी है। इस बार इसका advertisement number zero one two thousand twenty three है। इसमें आपकी जो टेंटेटिव डेट्स हैं, मतलब आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इंक्लूडिंग मॉडिफिकेशन वगैरह सारा, वो आपका पंद्रह सात, मतलब पंद्रह सात से सोलह आठ तक रहेगा। अप्रॉक्सीमेटली वन मंथ के बीच में ये पूरा रहने वाला है। उसके बाद आपके पेमेंट जो है वो भी सोलह आठ ही लास्ट डेट है उसकी पेमेंट की। और आज से आपका फॉर्म ओपन हो गया है, तो आप इसको जल्दी से जल्दी भर लीजिए, लास्ट डे का इंतज़ार मत करिएगा। फिर examination will be conducted, online examination होंगे, वो अक्टूबर से नवंबर के बीच में हो जाएंगे। I hope ये आपके एग्ज़ाम जो आपकी दिवाली है नवंबर में, बारह, दस बारह नवंबर से पहले ही कंडक्ट करा दिए जाएंगे। और उसके साथ साथ आपका जो प्रोविजनल है अलॉटमेंट वो दिसंबर से जनवरी में रिजल्ट दे देगी। देखिए आईएसपी बहुत तेज़ काम करती है, वो एक्यूरेसी पे काम करती है, तो आपको मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि ये सारे आपके एग्ज़ाम वगैरह टाइम टू टाइम हो, ठीक है, और रिज़ल्ट भी आपको टाइम टू टाइम आए, ठीक है। कुछ हो सकता है कि कभी चेंज हो जाए, पर आपका जो वैकेंसी अपडेट है या पंद्रह तारीख से जो आपका अप्लाई होने वाला है वो हो जाएगा और सोलह आठ को कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आपका अक्टूबर या नवंबर में एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। देखिए यहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर्स की एक नंबर ऑफ पोस्ट है, उसके साथ साथ यहाँ पे जूनियर टेक्नीशियन की जो पोस्ट है वो है आपकी टेक्निकल में, फिर जूनियर टेक्नीशियन कंट्रोल की है, जूनियर टेक्नीशियन स्टूडियो की, junior technician store, junior technician CSD, junior technician turner and आपकी यहाँ पर मशीन मशीनिस्ट ग्राइंडर और welders, machinist grinder, junior technician welder, junior technician fitter, junior technician electricals and junior technician electronics, ये सारी की सारी पोस्टें आई हैं दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि most of C most of post या आप सबसे ज़्यादा पोस्टें आई हैं वो है junior technician technical and control में 41 41 पोस्टें हैं दोस्तों, 82 पोस्टें हैं टोटल, जिसमें आपकी एससी में पाँच छः आपकी कंट्रोल में एससी में छः हैं, एसटी में आपकी चार हैं, एसटी में तीन है, इस तरीके से ओबीसी में दस पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस में तीन तीन पोस्टें हैं और यूआर में भी नाइनटीन नाइनटीन पोस्ट हैं। टोटल फोर्टी वन पोस्ट यहाँ पर दे दी गई हैं दोस्तों। नेक्स्ट आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो आज का सिलेबस रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, देखिए वेलफेयर ऑफिसर के लिए थर्टी इयर्स एज क्राइटेरिया रहेगा, जिसका जो बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ सत्रह आठ नाइनटीन नाइन्टी थ्री से सिक्सटीन एट टू थाउजेंड बीच, टू थाउजेंड फाइव के बीच में रहा हो, या फिर आपका जो जूनियर टेक्नीशियन है उसमें आपकी seven twenty five years, twenty five years age रख दी गई है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो आपके पीडब्ल्यूडी वाले उनको इतनी छूट मिलेगी, एससी को या एससी एसटी होते पाँच साल की, ओबीसी के लिए तीन साल की और एक्स सर्विसमैन के लिए आपको यहाँ पर तीन साल की छूट मिलेगी। और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट तो उनके लिए कोई एज में कोई स्पेसिफिकेशन नहीं दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको इतनी सारी छूटें मिलने वाली हैं इन पोस्टों के लिए। फिर आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, देखिए दोस्तों क्वालिफिकेशन के लिए आपका आईटीआई होना चाहिए और अगर आपका वेलफेयर ऑफिसर है तो वेलफेयर ऑफिसर में आपके पास में रिकॉग्नाइज डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए महाराष्ट्र का, as per Maharashtra welfare officers duties qualification वगैरह, है ना। मिनिमम टू इयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी हो अगर इंडस्ट्रीज़ वगैरह का, तो फिर आप इसको फिलअप कर सकते हैं। पर अगर बात आई है टेक्निकल और जूनियर टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए, तो वहाँ पर आपके लिए फुल टाइम आईटीआई होना चाहिए। वो आईटीआई आपका मशीन माइंडर में, ऑफसेट प्रिंटिंग में, प्लेट मेकिंग में, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, या आपका hand composing, plate making cum impositor, ये इन सब में अगर होगा, या आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा भी होगा, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी पोस्टें हैं जो आप अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, जो टेक्निकल पोस्टें हैं वो बहुत सारी पोस्टें आई हैं, पर यहाँ पर एक नई पोस्ट है जो आपकी स्टूडियो है, लिथोग्राफिक है। दोस्तों लिथोग्राफिक के लिए अलग पोस्ट आई है, तो अगर आपको इसके लिए भी कुछ इंक्वायरी चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट आए आपके लिए कि आपको रिकमेंडेशन वहाँ पर मिल जाएगा, इस तरीके की सारी जानकारी यहाँ दी गई है। प्लस सेकेंड आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, देखिए वेलफेयर ऑफिसर की जो है उसके लिए आपका नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस रहेंगे, आपके प्रोफेशनल नॉलेज से 72 रहेंगे, 12 जनरल अवेयरनेस से, 12 आपके जनरल इंग्लिश लैंग्वेज से, 12 आपके लॉजिकल रीजनिंग से और क्वांटिटी एप्टीट्यूड से 12 क्वेश्चंस रहेंगे। तो टोटल यहाँ पर 120 नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, 120 मार्क्स के आएंगे और 120 मिनट्स मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर क्वेश्चंस आपके अच्छे खासे हैं। ऐसा ही आपका जो जूनियर टेक्नीशियन पोस्ट है वहाँ पर, वहाँ पर क्या है कि आपके 60 नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस आएंगे, वो आपके प्रोफेशनल नॉलेज के आएंगे, जो आप जिसमें प्रिंटिंग, इंग्रेवर, प्लेट मेकिंग और turner, fitter, machinist, grinder, welder, electronics सबके स्पेसिफिक पर्सन जो प्रोफेशनल नॉलेज होती है उसके 60 क्वेश्चन आएंगे जो 90 नंबर के होंगे। मतलब एक क्वेश्चन जो होगा 1.5 मार्क्स का होगा। देखिए दोस्तों, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। उसके साथ जनरल अवेयरनेस के 15, इंग्लिश लैंग्वेज के 15 क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग के पंद्रह क्वेश्चन और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। टोटल मार्क्स होगा 150 नंबर्स का और 120 क्वेश्चंस आएंगे और 120 मिनट्स ही आपको यहाँ पे भी दिए जा रहे हैं दोस्तों। तो ये सारी जनरल जानकारी थी। हाँ, यहाँ पर मिनिमम क्वालिफाई क्राइटेरिया भी दे दिया गया है, पर आपकी जो मेरिट है वो मैं आपको बताऊंगा पेपर के बाद में कि आपकी मेरिट कितनी जाने वाली है। अभी तो आपको प्रिपरेशन अच्छे से करनी है और मैक्सिमम मेरिट लेके जानी है। देखिए यहाँ पर ये सेंटर हैं नासिक, मुंबई, थाने, नवी मुंबई, न M M R, Delhi, N C R, Bhopal, Hyderabad and Kolkata. तो यहाँ पर आप अपने एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। फिर भी अगर आपको कुछ कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। लिंक इसके डिस्क्रिप्शंस में मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। Thank you so much, thank you for watching.